होला वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल गाइज आज हम लाए हैं आपके लिए एक नई रेशिपी गोभी की गोजिया इसके लिए हमने प्याज अद्रक और मिर्च काट लिए हमने गोभी को कद्दू कसकर लिया है बारिक अब हम इसको गोभी को फ्राइ करेंगे हम यह कडाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे उसके बाद इसको थोड़ा सा गर्म होने तक वेट करेंगे हमने अद्रक डाल दिया अब थोड़ी सी प्याज डालेंगे और इसको थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनेंगे कि हमने प्याज को ब्राउन कलर तक होने तक प्राई कर लिया है अब इसके बाद इसमें गोभी डालेंगे गोभी डालेंगे इसको भी प्राई करेंगे अब इसमें थोड़ी से धनीय डालेंगे उसके बाद इसको निकाल लेंगे अब यह बढ़ने के लिए तयार है बस अब दहन में दनीय डाल दिये और भादने के लिए तयार है गाइज हम आटे को इतना में मोटा बेल लेंगे ज्यादा बड़ा नहीं होगा मीडियम साइज का अब इसमें हम इस्टप भरेंगे ऐसे इसको ऐसे भरके चारो तरफ से दबा देंगे इसे ये कि निकलना पाएं आए ऐसे फोल्ड गरते हुए इसको दबाते हुए आगे चले आएंगे जिससे ये निकलना पाएं हमने गोबी की स्टफिंग इसमें कर दी है और देखिए ये कितना प्यार अलग रहा है अब इसके बाद हम ग्रैवी बनाएंगे उसके अंदर इसको डालेंगे ग्रैवी के अंदर ग्रैवी बनाने के लिए सबसे पहले हम इसमें तेल डालेंगे द्रैवी नाने के लिए हमने प्याज, मिर्च और अद्रक डाल दिया है अब इसको थोड़ा सा भूनेंगे हमने आलू को भी कर्दू कस कर लिया था अब इसको हम इसमें डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए भूनेंगे इसको गाइज हमने इसमें मसाला डाल दिया है, अब इसको थोड़ी देर तक पकाएंगे, अब हमने इसमें वाटर एडिक कर दिया है, अब इसको हम एक उबाल आने तक इसका वेट कर लेंगे, अब हम उसके बाद हम स्टफिंग की हुई, गोवी की स्टफिंग की हुई गोजिया को इसमें डालेंगे ग्रेविय में उबाल आ गया है अब हम गोजियों के इसमें डाल देंगे पकने के लिए गाई देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है बनेगा उसके बाद हम आपको टेस्ट करके बताएंगे कैसा बना हुगा है कितना प्यारा पक रहा है आप मुझे लग रहा है बहुत ही अच्छा होगा के बाद इसको देखेंगे यह हम आदे गोजियों बनके त्यार हो चुकी है अब हम गैस को बंद कर देंगे गैस को बंद कर देंगे यह हमारे गोजियों बनके त्यार हो चुकी है गैस हमने यह सर्व कर लिया है अब हम यह खाने के लिए रेडी है हम दिखाते हैं आपको यह कैसे स्टफिंग की गई है और कैसे बना आए गैस यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है खाने तो बहुत ही टेस्टी होगा वाँ टेस्ट करने के बाद बहुत ही अच्छा बना हुआ है मुह में तो एकदम पानी आ रहा है लेकिन खाने के बाद एकदम मन को संतुष्टी मिल गई है बहुत ही अच्छा बना है थैंक थैंक यू गाइज और वाचिंग दे वीडियो